हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर का हमारा टॉपिक रहने वाला है Anti-Rheumatics, और Anti-Rheumatics के अंतर्गत जो आपके सिलेबस में ड्रग दिया हुआ है Colchicum Seed, उसको भी बहुत अच्छे तरीके से पढ़ने वाले हैं। उससे पहले आप ये जान लीजिए, ये टॉपिक आपके Pharmacognosy के चैप्टर नंबर 5 स्टडी ऑफ क्रूड ड्रग्स में पढ़ना है। जब इसके सिलेबस को आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा Anti-Rheumatics, जिसके अंतर्गत एक ही ड्रग्स पढ़ना है, वो है Colchicum Seed. और ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पूरे चैप्टर को मैंने यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूँ, जिसमें कि आपको रिमेनिंग टॉपिक्स जो भी है वो आगे आ जाएंगे। बाकी जो पीछे टॉपिक्स मैं पढ़ा चुका हूँ, laxative, cardiotonic, carminatives, astringents, drugs acting on nervous system, anti hypertensive, antitussive, ये बाकी सारे ड्रग्स को भी आप पढ़ लीजिएगा। ये Pharmacognosy के प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएगा इसी चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है Anti-Rheumatics। समझेंगे क्या होता है Anti-Rheumatics और इसके ड्रग्स के बारे में बहुत अच्छे तरीके से, बहुत मजा आने वाला है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को बता दें कि आपको मेरा पढ़ाने का तरीका काफ़ी अच्छा लगता है, आप लोग कमेंट अच्छे अच्छे करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। बाकी आप लोग कहते हैं कि सर पूरा सिलेबस यूट्यूब पर पढ़ा दीजिए, तो आप भी अच्छे तरीके से भली भांति समझ पा रहे होंगे कि एक पूरे सिस्टम को चलने के लिए सारी चीज़ें यूट्यूब पर ही करा दी जाएंगी, तो फिर इस तरीके से जो लेक्चर आपको मिल पा रहा है पूरे टीम का कोऑर्डिनेटेड वे में, ये नहीं संभव हो पाएगा। तो इसके लिए हमारे ऐप है Udit Pharmacy ऐप, जिस पर D.Pharma 1st year का कोर्स है। इस कोर्स की प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं रखी गई है, हज़ार पंद्रह सौ में आपको वो कोर्स मिल जाएगा। बहुत सारे ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म आजकल के ज़माने में काम कर रहे हैं जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। कहीं ना कहीं किसी एक प्लेटफॉर्म को आप ज्वाइन कीजिए जिनके साथ आपका एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है, जिनसे आप चीज़ें समझ पाते हैं आसानी से, उनसे आप जानकारी लेने का प्रयास कीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। कॉलेज के भरोसे मत बैठिए, नहीं तो बहुत बड़ा पछतावा होगा, क्योंकि मैं प्राइवेट कॉलेजों की स्थिति या गवर्नमेंट कॉलेज की स्थिति से बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ हूँ। ठीक है, तो आप लोग अगर पढ़ना चाहते हैं मेरे से तो Udit Pharmacy ऐप को डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से, और वहां पर D.Pharma 1st year के कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, जहां मैं डेली लाइव क्लासेस लेकर के पूरे सिलेबस को कम से कम दो बार लाइव में पढ़ाऊंगा और साथ ही साथ रिकॉर्डेड लेक्चर भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए, तो हमारा टॉपिक है Anti-Rheumatics। यहाँ पर क्या होता है, है ना, पहले ये समझेंगे Anti-Rheumatics क्या होता है। देखिए दो वर्ड है, एक है एंटी, दूसरा है रूमेटिक्स। और हर जगह एंटी वर्ड का मतलब ही समझ लिया जो कि उसको कम करने का काम करे या फिर उसके अपोजिट काम करे। और रूमेटिक्स क्या होता है? अब एक डिसऑर्डर है रूमेटिज्म, है ना, रूमेटॉइड्स। आपको पता है कि अर्थराइटिस क्या होता है, आप सुने होंगे। अर्थराइटिस का ही एक टाइप है रूमेटाइड अर्थराइटिस। अर्थराइटिस में क्या होता है, बेसिकली आप जॉइंट पेन, आप समझ सकते हैं कि जोड़ों में दर्द को ही अर्थराइटिस कहते हैं, है ना। जोड़ों में सूजन हो गया, स्वेलिंग हो गई, दर्द हो रहा है, उसको अर्थराइटिस कहते हैं। और अर्थराइटिस कई प्रकार का होता है, जिसमें एक है रूमेटाइड अर्थराइटिस। और इसी रूमेटाइड अर्थराइटिस को ट्रीट करने के लिए जिस दवाओं का उपयोग करते हैं उसे हम लोग Anti-Rheumatics कहते हैं।
उसे क्या कहते हैं, Anti-Rheumatics ड्रग कहते हैं। बाकी मेरी आवाज़ थोड़ी ढीली लग रही होगी, आज थोड़ा धीमा बोल रहा हूँ क्योंकि मेरी थोड़ा सा तबीयत सही नहीं लग रहा है, मुझे सर्दी जैसा है, बहुत ज़्यादा कुछ खराब नहीं है, बट थोड़ा सर भारी भारी लग रहा है। बाकी मैं समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। Anti-Rheumatics, रूमेटिक्स समझ गए, अर्थराइटिस का एक टाइप है रूमेटाइड अर्थराइटिस। अब ये रूमेटाइड अर्थराइटिस क्या होता है वो भी समझाऊंगा। पहले ये समझिए कि रूमेटाइड अर्थराइटिस को ट्रीट करने के लिए जिस दवा का उपयोग करते हैं उसी दवा को हम लोग Anti-Rheumatics कहते हैं, ठीक है। अब ये रूमेटाइड क्या होता है ना, तो वही लिखा है देखिए, the drugs used for treatment of rheumatism, rheumatism यानी रूमेटाइड अर्थराइटिस है ना, are known as Anti-Rheumatics, उसी को हम लोग Anti-Rheumatics कहते हैं। अब ये रूमेटिक्स क्या होता है, बेसिकली ये ज्वाइंट डिसऑर्डर है। आपको हमने बताया ना कि एक प्रकार का अर्थराइटिस है और अर्थराइटिस ज्वाइंट में पेन को कहते हैं, तो एक प्रकार का ज्वाइंट डिसऑर्डर है। यहाँ पर ज्वाइंट्स में प्रॉब्लम आती है। जैसे आप नॉर्मली आप ज्वाइंट्स को देखेंगे, जहां जहां ज्वाइंट है वहां वहां ये हो सकता है। जैसे नॉर्मली ये ज्वाइंट को देखेंगे तो प्रॉपरली हम लोगों का सही है, लेकिन जब रूमेटाइड अर्थराइटिस होता है तो ये ज्वाइंट में देखिएगा कि कहीं ना कहीं से दिक्कत दिखेगा, यहाँ पे स्वेलिंग होगा या फिर बोन दूसरे टाइप से हो जाएगा, टेढ़ा हो जाता है उंगली वगैरह, या फिर जो भी ज्वाइंट्स हो, और बहुत ज़्यादा दर्द होता है, स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाता है और बहुत ज़्यादा दर्द होता है। अब ये क्यों होता है पहले ये समझिए, है कि नहीं। तो आपके ब्लड में, जैसे ये आपका हेल्दी ज्वाइंट है, ये हम लोग तो हाथ का ले लिए थे, ये हमारे घुटने का ज्वाइंट है, है ना। घुटने में अगर आप पहचान पा रहे होंगे तो ऊपर से ये हमारा फीमर आ रहा है, नीचे से हमारा क्या कहते हैं टीबिया फिबुला है, ये पटेला बोन है, है ना, जो कि नी कैप कहलाता है। यही जो आपका नी ज्वाइंट है ज्यादातर देखने को मिलता है ये जो अर्थराइटिस का केस नी ज्वाइंट में, घुटनों में दर्द होता है। ये क्यों होता है, है ना, तब आपको समझाएंगे कि कैसे होता है। देखिए आपका जो ब्लड है, ब्लड में यूरिक एसिड का मात्रा, किसका मैं बात कर रहा हूँ, यूरिक एसिड, इस बात का ख्याल रखिएगा। यूरिक एसिड का मात्रा जब बढ़ने लगता है, लगातार बढ़ता जाता है यूरिक एसिड का मात्रा, तो ये जो यूरिक एसिड का जो मात्रा आपके ब्लड में बढ़ रहा है उससे क्या होता है कि मोनोसोडियम यूरेट क्रिस्टल्स बनते हैं। क्या बनते हैं? मोनोसोडियम यूरेट, यानी कि यूरिक एसिड से यूरेट क्रिस्टल्स बनता है, और वो क्रिस्टल्स ये जो आपके बोन्स हैं, इस बोन्स के जॉइंट्स, जो आपके ये जो जॉइंट्स हैं, जॉइंट्स के आर्टिकुलेटिंग सरफेस के अराउंड में क्या होता है, जाके डिपोज हो जाता है, मतलब डिपोजिशन हो जाता है, यानी जम जाता है, वहां पर जाके जमा हो जाता है। और नाम में ही लिख रहा है कि क्रिस्टल्स, यानी कि कंकड़ पत्थर के जैसा सॉलिड स्ट्रक्चर होता है। अब आपको पता होगा कि हमारा जो ज्वाइंट होता है यहाँ कार्टिलेज के द्वारा ज्वाइंट होता है और काफी चिकना सतह होता है, और यहाँ पर क्या होता है, साइनोवियल फ्लूइड होता है। आप लोगों को भी पता होगा ये साइनोवियल फ्लूइड होता है, चिकना होता है, यानी मुलायम होता है, और मुलायम होने के कारण यहाँ पर अच्छे से फ्रीली मूवेबल होता है ज्वाइंट। लेकिन अगर यहाँ पर वही चीजें यूरेट के क्रिस्टल्स आ जाएंगे तो वो क्या करेगा, इसके कार्टिलेज जो स्मूथ कार्टिलेज है वो कार्टिलेज रप्चर होने लग जाएगा, मतलब उसमें क्या हो जाएगा, इन्फ्लामेशन, छिल जाएगा। जैसे देखिए ये कार्टिलेज डैमेज होने लग गया, जिससे बोन इरोजन देखने को मिलेगा, बोन डैमेज होने लग जाएगा, और जॉइंट्स बिल्कुल गड़बड़ हो जाएगा और यहाँ पर साइनोवियल फ्लूइड जो है ना धीरे धीरे क्रिस्टल से भर जाएगा और वो दिक्कत कर जाएगा। अब जब यह, ये वाला इस एरिया ना बड़ा सेंसिटिव होता है, यहाँ पर न्यूरॉन्स बहुत ज्यादा होते हैं। अब जब वो क्रिस्टल्स यहाँ पर प्रेजेंट है और जैसे वो जॉइंट्स हिलेगा तो वो क्रिस्टल्स इसमें टकराएगा और टकराएगा और चूंकि साइनोवियल फ्लूइड कम हो गया है, सतह चिकना है नहीं, तो जैसे टकराएगा न्यूरॉन में मैसेज आएगा और भयंकर दर्द होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है इस कंडीशन में। तो बेसिकली क्या होता है कि ब्लड में यूरिक एसिड का मात्रा बढ़ जाता है, इसके कारण से आपके ब्लड ये जो जॉइंट्स में है ना यूरेट के क्रिस्टल्स जमा होने लग जाते हैं, जिस वजह से आपका कार्टिलेज वगैरह है वो डैमेज होने लग जाता है जो जॉइंट्स के पास है, और साइनोवियल फ्लूइड भी कम हो जाता है। और इस प्रकार से जैसे यहाँ पर छील वगैरह जाएगा, सिंपली समझिए ना, छील जाता है, डैमेज हो जाता है, तो यहाँ पर लंबे समय तक ये चीजें होने से इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है। क्या होता है? इन्फ्लेम हो जाता है, यानी कि स्वेल कर जाता है, फूल जाता है, है ना। तो इसी को हम लोग रूमेटाइड अर्थराइटिस कहते हैं। और इसी चीज को ट्रीट करने के लिए जिस दवाओं का प्रयोग करते हैं उसको हम लोग Anti-Rheumatics कहते हैं। समझे? आशा करता हूं कि आप समझे होंगे। बा, बाकी मैंने पूरे अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास किया, समझ गए होंगे तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि वो कमेंट मैं पढ़ता हूँ रात के सोने टाइम, मुझे वो अपने वीडियोस के कमेंट्स देखने की आदत है। कोई गलती होती है वो भी बताते हैं तो वो भी मैं एक्सपेक्ट एक्सेप्ट करता हूँ और उसको सुधार करने का प्रयास करता हूँ। बाकी अच्छा लगता है मुझे, एक प्यारा सा कमेंट वगैरह कर दीजिएगा कि हाँ जी समझ में आ गया। चलिए वही चीजें पढ़ते हैं। कंडीशन ऑफ रूमेटिज्म, है ना, रूमेटिज्म, क्योंकि देखिए मैं एक टीचर नहीं हूँ, आपको भी पता होगा, मैं अभी स्टूडेंट प्रोफेशन में ही हूँ। बात अलग है कि मेरा डिप्लोमा वगैरह कंप्लीट है, बैचलर्स भी कंप्लीट होने वाला है, बाकी मैं टीचिंग प्रोफेशन में ऑफिशियली नहीं हूँ ना, ऑफलाइन मैंने बहुत कम ही टीचिंग करा है, बाकी ऑनलाइन ही मैं पढ़ाता हूँ। तो आप लोगों के कमेंट से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है कि अच्छा चलिए मैं भी पढ़ा सकता हूँ, ठीक है। इसलिए कंडीशन ऑफ रूमेटिज्म, रूमेटिज्म का कंडीशन क्या होता है? It characterized by increased level of uric acid in the blood. Blood में यूरिक एसिड का क्या होता है, मात्रा बढ़ जाता है। ब्लड में जब यूरिक एसिड का मात्रा बढ़ जाता है, recurrent attack of inflammation of joints due to deposition of monosodium urate crystal. अब जो ये मोनोसोडियम यूरेट क्रिस्टल का डिपोजिशन होने लगता है वो रिकरेंट अटैक करता है। अटैक करने के कारण क्या होता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है जॉइंट्स का। जॉइंट्स इन्फ्लामेशन मतलब क्या हुआ, स्वेल हो जाता है, फूल जाता है, और वो कार्टिलेज वगैरह जो है ना, यहाँ पर जो कार्टिलेज होते हैं, टेंडन्स होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं, जो आपके टेंडन्स हैं, साइनोवा यानी साइनोवियल फ्लूइड है, उसमें स्पॉन्टेनियस पेन देखने को मिलता है। अरे भाई सिंपल से समझिए, वो चिकना सतह था, वहां पर अगर कंकड़ पत्थर आ गया तो उसमें जब घिसेगा तो दर्द तो होगा ही। और इसी तरीके से severe but lasting for a few days अगर लगातार रहेगा ये कंप्लीट रिमिशन हो जाता है, यानी कि लंबे समय तक रहने से रूमेटाइड अर्थराइटिस का केस देखने को मिलता है और लंबे समय तक पेन रहता है, है ना। ये था आपका रूमेटाइड अर्थराइटिस, है ना। इसी को ट्रीट करने के लिए जो ड्रग्स होता है उसको Anti-Rheumatics कहते हैं। हम लोग इसमें सिलेबस में आपका है Colchicum Seed, इसका पूरा नाम Colchicum Seed है, आप लिख सकते हैं। इस Colchicum Seed के बारे में पढ़ने वाले हैं। नाम में ही लगा हुआ है सीड, तो these are globular seed, globular यानी कि गोल गोल सीड होता है, और dark red and brown colour, dark red या फिर ब्राउन कलर का होता है।
They are odourless bitter in taste. ये ओडोरलेस होता है यानी कि इसकी खुशबू नहीं होती है, बाकी इसमें टेस्ट में अगर बात करेंगे तो ये कड़वा होता है, बिटर होता है, तीखा होता है। अदर नेम्स में बात करें यानी कि सिनोनिम्स क्या क्या होता है, तो इसी को हम लोग ऑटम क्रॉकस भी कहते हैं या वाइल्ड सेफरन भी कहते हैं, मीडो सेफरन भी कहते हैं या मीडो क्रॉकस भी कहते हैं। और इसका प्लांट कुछ इस प्रकार का दिखता है, इसमें पर्पल पर्पल फ्लावर वगैरह दिख रहा होगा। बायोलॉजिकल सोर्स की बात करेंगे तो it consist of the dried ripe seeds, dried सूखे हुए पके बीज से हमें प्राप्त होता है। प्लांट का नाम है कॉल्चिकम ऑटम नेल, है ना, कॉल्चिकम ऑटम नेल नाम के प्लांट के ड्राइड राइप सीड से हमें प्राप्त होता है। और इसकी फैमिली है लिलिएसी। इसकी फैमिली क्या है? लिलिएसी फैमिली से बिलोंग करता है। और इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करेंगे तो इसका जो एक्टिव प्रिंसिपल है, एल्कलाइन सब्सटेंस कौन सा है, वो एक्टिव जो मेजर एक्टिव सब्सटेंस है, इसका मेजर एक्टिव केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो कॉल्चिसिन है। ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा पॉइजनस भी होता है। They also contain resin, इसमें कुछ रेजिन, फिक्स्ड ऑयल, ग्लूकोज और स्टार्च वगैरह पाए जाते हैं। और कॉल्चिसिन पेल येलो क्रिस्टल होता है, पेल येलो यानी कि हल्का येलो कलर का क्रिस्टल होता है और may be present in powder form, और पाउडर के फॉर्म में हमें प्रेजेंट मिलता है। It is darken on exposure to the air, air के एक्सपोजर में आने पर ये थोड़ा डार्क हो जाता है। बाकी इसके थेरेपेटिक यूज की बात कर लेंगे, यानी कि किस बीमारी को ठीक करने में यूज होता है। पढ़ रहे हैं इसको Anti-Rheumatics के अंतर्गत, तो ये रूमेटिज्म को ठीक करेगा ना, तो ये बोल रहा है कि they can be used as analgesic. Sorry मुझे अजीब सा लग रहा है ना, थोड़ा छींक जैसा, मतलब सर्दी जैसा लग रहा था, आता है ना थोड़ा होता है। They can be used as analgesic, ये एनाल्जेसिक की तरह यूज कर सकते हैं इसको, यानी कि दर्द निवारक की तरह यूज होता है। Anti-Rheumatics, Anti-Rheumatics हमने बता ही दिया, रूमेटाइड अर्थराइटिस को ट्रीट करने के लिए यूज होता है। कैथार्टिक और एमेटिक भी कभी-कभी इसको कैथार्टिक और एमेटिक बिहेवियर भी इसमें देखने को, प्रॉपर्टी देखने को मिलता है, ठीक है। एमेटिक जो कि उल्टी करा दे, और जो कैथार्टिक्स जो कि एक तरीके का हैवी लेक्सेटिव होता है ना, जो कि आपका, जो कॉन्स्टिपेशन वगैरह उसको रिलीफ कराने का काम करता है। They are used mainly in treatment of gout. Gout भी एक प्रकार का अर्थराइटिस है, जॉइंट से रिलेटेड डिसऑर्डर है, उसको ट्रीट करता है। रूमेटाइड, रूमेटिक अर्थराइटिस को भी ट्रीट करता है। It can also be used in treatment of leukaemia. Even leukaemia यानी कि कैंसर के केस में जो ब्लड कैंसर होता है ना, इसी को कहते हैं, इसके ट्रीटमेंट में भी काफी हेल्पफुल होता है। एक बार रिकैप कर लीजिए क्या था Colchicum seed. Colchicum seed एक ग्लोबुलर सीड होता है जो कि डार्क रेड या ब्राउन कलर का होता है, और इसका जो आपका सिनोनिम्स है वो ऑटमम, ऑटम क्रॉकस है, वाइल्ड सेफ्रन है, मीडो सेफ्रन है, मीडो क्रॉकस वगैरह है। और बायोलॉजिकल सोर्स की बात करेंगे तो it consist of the dried ripe seeds, dried ripe seeds of the colchicum autumnale. Autumnale नाम के कॉल्चिकम ऑटमनेल प्लांट के ड्राइड राइप सीड से हमें प्राप्त होता है। फैमिली लिलिएसी है और मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट कॉल्चिसिन है। और इसके थेरेप्टिक यूज में तो Anti-Rheumatics होता है, कैथार्टिक होता है, एनाल्जेसिक होता है, एमेटिक होता है और ल्यूकीमिया के ट्रीटमेंट में भी काफी हेल्पफुल होता है। तो यहीं तक था।
बाकी जिनको कोर्सेज से रिलेटेड जानकारी चाहिए बने रहिए वीडियो में। बाकी जो बच्चे देख लिए, समझ गए, एक प्यारा सा कमेंट करिएगा, आप जा सकते हैं। कमेंट का माध्यम इसलिए बता ही दिया हूँ कि वो मैं पढ़ता हूँ, मुझे अच्छा लगता है। D.Pharma 1st year की बात करेंगे वीडियो लेक्चर की, कोर्स की, तो इस कोर्स को जैसे आप ज्वाइन करेंगे तो इसमें आपको रिकॉर्डेड क्लासेस के माध्यम से पूरा सिलेबस कवर्ड मिल जाएगा इसी प्रकार से एकदम मैनर्ड वे में। और डेली लाइव क्लासेस में मैं, मैं पढ़ाता हूं, जहां पर सिलेबस आपका लगभग अभी फिलहाल बहुत अच्छे तरीके से कवर होने वाला है। और आपका 15 अप्रैल के बाद से नए नए दौर से सिलेबस फिर से शुरू करेंगे, यानी दो बार आपको पूरा सिलेबस रिवाइज करवाएंगे। और ई बुक पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएगा, चैप्टर वाइज एक्सरसाइज मिल जाएगा, चैप्टर वाइज टेस्ट मिल जाएगा, लाइव चैट की फैसिलिटी मिल जाएगी, बाइलिंगुअली देखने को मिल जाएगा, कुछ स्लाइड इंग्लिश में रहेगा, मैं समझाऊंगा हिंदी में। और एग्जिट एग्जाम के गाइडेंस अभी से ही प्रॉपर दिए जाएंगे। और यदि आप गाइड मंगाना चाहते हैं, यानी कि आप सक्सेस गाइड जो है हमारे द्वारा बनाया गया है, जिससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में फंसता है और इसमें थ्योरी प्लस मॉडल पेपर्स देखने को मिलेगा, पतली पर की किताब है, तो ये भी आप हमारे Udit Pharmacy के ऐप से ऑर्डर कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना है, Udit Pharmacy सर्च करना है, देन ऐप को इंस्टॉल करना है, नाम ईमेल आईडी डाल के लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद कोर्सेज का सेक्शन या फिर स्टोर का सेक्शन देखने को मिलेगा, तो कोर्सेज के सेक्शन में आएंगे तो आप इस कोर्स में D.Pharma 1st year के कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। अभी फिलहाल इस कोर्स का प्राइस चौदह सौ निन्यानवे रुपया है। आपको बहुत अच्छे तरीके से यहाँ तैयारी कराई जाएगी। और आपको कोई भी अलग इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, सुबह आठ बजे से लेकर के शाम के छः बजे तक, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो, पेमेंट रिलेटेड इश्यूज हो, हम लोग यहाँ पर पूरे तरीके से आपको हेल्प करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। बाकी कैसा लगा लेक्चर, अच्छा लगा? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.